So hey guys, welcome back to the new video. इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों के लिए लाइक 2024 के अंदर newly launch top four smartphone select किए हैं ओनली अंडर 15,000। तो अगर आप लोगों का बजट 15,000 है और आप अपने लिए एक बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन या फिर बेस्ट डिस्प्ले या फिर पावरफुल स्मार्टफोन बाय करने का सोच रहे हैं, इस वीडियो को आप विदाउट स्किप किए देखना। ये चारों स्मार्टफोन काफ़ी रिसर्च एनालाइज रिव्यू करने के बाद सिलेक्ट किए हैं। चलिए दोस्तों, विदाउट टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम आपको बता दें कि ये चारों स्मार्टफोन हमने रैंकिंग वाइज नहीं रखे हैं, because अपनी ब्रांड वैल्यू के अकॉर्डिंग, फीचर्स के बेसिस पर और प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चारों स्मार्टफोन ही बेटर वैल्यू फॉर मनी है। इनमें से जो भी आपकी प्रायोरिटी या फिर नीड को फुलफिल करता हो आप डेफिनेटली उसको ग्रैब कर सकते हो, because चारों स्मार्टफोन आपको फ्लिपकार्ट और अमेजॉन दोनों प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाते हैं। इस लिस्ट का फर्स्ट स्मार्टफोन रहता है Realme 11X, जो कि प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है और Realme की तरफ से लेटेस्ट है 15,000 के सेगमेंट में। स्टेप बाय स्टेप सारे फीचर मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले पैनल के बारे में। नो डाउट स्मार्टफोन में आपको I P S L C D six point seventy two inches का डिस्प्ले पैनल दिया गया फ्लैट, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। 680 नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है एच वी एम, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सी पी यू दिया गया मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 6100 प्लस 5G 6 nanometre के साथ आता है। Out of the box Android 13 पर देखने को मिलेगा। Realme के यूजर इंटरफेस 4.0 पर स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, six G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ड्यूअल कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है और दो मेगापिक्सल का डेप्थ लेंस है। फ्रंट में आपको एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी है, ईयरफोन यूज कर सकते हो जो कि काफ़ी अच्छी बात है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ तैंतीस वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। ओके, यहाँ पर दो प्रीमियम कलर स्कीम ऑफर करती है जो कि आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हैं। फ्रेम एल्यूमिनियम का दिया गया है, बिल्ड क्वालिटी नो डाउट काफ़ी अच्छी दी गई है प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड बैक पैनल प्लास्टिक का है, 190 ग्राम का वेट है इसमें और दोस्तों सेवन पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस है। ग्रैब कर सकते हो प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से, बेटर वैल्यू फॉर मनी है। ओके, नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं जो कि रहता है टेक्नो कैमॉन 20। प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से टेक्नो ने कैमॉन 20 के अंदर काफ़ी अच्छे फीचर ऑफर किए हैं जो कि स्टेप बाय स्टेप मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं तो आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। एमोलेड 6.67 इंचेस का डिस्प्ले पैनल दिया गया है जिसमें आपको 85.7% का स्क्रीन टू बॉडी रेशो देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी इधर साइड वेजल पतली हैं। एओडी फंक्शन भी ऑफर किया गया है। इसमें पावरफुल सीपीयू दिया गया है। मीडियाटेक की तरफ से हीलियो जी एटी फाइव प्रोसेसर आता है जो कि out of the box Android 13 पर आता है और दोस्तों एच आई ओ एस 13 पर स्मार्टफोन रन करता है। Eight G B RAM two fifty six G B का आपको एक ही वेरिएंट ऑफर किया गया है कंपनी की तरफ से। रियर पार्ट में ड्यूअल कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ लेंस है। इसमें रियर पार्ट में कैमरे के साथ रिंग एलईडी फ्लैश लाइट दी गई है और दोस्तों फ्रंट में आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है with dual LED flash light के साथ। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का लाइक जैक दिया गया है। जी हाँ, आप ईयरफोन ईजिली यूज कर सकते हैं। ये स्मार्टफोन ओ टी जी सपोर्ट करता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है। फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ तैंतीस वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है।
कंपनी इसमें आपको तीन कलर ऑप्शन देती है, तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हैं। इसमें आपको 7.8 mm की थिकनेस दी गई है। Overall smartphone light weight, compact और स्लिम है, डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो 15,000 के अंदर। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं जो कि रहता है अगेन टेक्नो की तरफ से Pova 5 pro. No doubt Tecno अपने प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से फीचर्स स्मार्टफोन के अंदर काफ़ी अच्छे एडवांस देता है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको टेक्नो पोवा 5 प्रो के स्पेक्स भी बता देता हूँ। यहाँ पर आपको कंपनी की तरफ से I P S L C D six point six point seventy eight inches का डिस्प्ले पैनल दिया गया है one twenty hertz fast refresh rate के साथ एंड डिस्प्ले में फाइव हंड्रेड एटी नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है। 84.7% का स्क्रीन टू बॉडी रेशो है। इसमें पावरफुल चिपसेट दिया गया है मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 6080 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन आपको आउट ऑफ द बॉक्स 13 पर देखने को मिलेगा। एच आई ओ एस 13 पर ये स्मार्टफोन भी रन करता है एंड यहाँ पर डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है। Eight G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ड्यूअल कैमरा सेटअप है, फिफ्टी मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, फ्रंट में सोलह मेगा पिक्सल का selfie camera, stereo speakers offer किए गए हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी है, ईयरफोन यूज कर सकते हो। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 68 वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। यहाँ पर आपको तीन प्रीमियम कलर स्कीम देखने को मिलती हैं। स्मार्टफोन का बेस वेरिएंट आपको 12,000 का देखने को मिलेगा, टॉप वेरिएंट लगभग आपको 14,000 का देखने को मिल जाएगा। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें, बैक और फ्रेम दोनों ही आपको प्लास्टिक के दिए गए हैं, बट बैक में आपको मल्टीपल एलईडी लाइट्स देखने को मिलती हैं जो कि notification, low battery and gaming सन करते हुए आपको ब्लिंक करते हुए देखने को मिलेगी। यहाँ पर दोस्तों 212 ग्राम का वेट है इसमें और 9 एम एम की थिकनेस है। टेक्नो पोवा 5 प्रो एक काफ़ी feature loaded and premium design वाला एक यूनिक स्मार्टफोन है जिसको आप डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो इस प्राइस पॉइंट पर। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं जो कि रहता है इन्फिनिक्स की तरफ से नोट 30 प्रो। पर्सनली इस स्मार्टफोन के डिज़ाइन मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। फीचर्स मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले डिस्प्ले पैनल के बारे में बात करें, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया है। एमोलेड 6.67 इंचेस का डिस्प्ले पैनल दिया गया है one twenty hertz fast refresh rate के साथ एंड 900 नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई। डिस्प्ले में 86.9% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है। साइड बेजल काफ़ी ज़्यादा पतली है। मीडियाटेक की तरफ से हीलियो जी नाइन्टी नाइन प्रोसेसर दिया गया फाइव जी सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट 13 पर बेस्ड है। एक्सओएस 13 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, eight G B RAM two fifty six G B का एक ही वेरिएंट ऑफर किया गया है। U F S two point two type की स्टोरेज है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। मेन प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का है, दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो डेप्थ हैं। क्वाड एलईडी फ्लैश लाइट के साथ स्मार्टफोन के अंदर आप रियर कैमरे से ten eighty P by thirty frame rate per second पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है जिसमें आपको लाइक जे बी एल की ट्यून देखने को मिलेगी, तो साउंड क्वालिटी नो डाउट काफ़ी टॉप नॉच लेवल की रहने वाली है। ओ टी जी सपोर्ट करता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 68 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। मैजिक ब्लैक, वेरिएबल गोल्ड, इसमें आपको दो प्रीमियम कलर स्कीम देखने को मिलती हैं। पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हो।
बात करें बिल्ड क्वालिटी के बारे में, बैक में आपको ग्लास पैनल दिया गया है, फ्रेम प्लास्टिक का है एंड इसमें आपको 203 ग्राम का वेट देखने को मिलेगा, 8.2 mm की थिकनेस है। इसको डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हैं लाइक इन्फिनिक्स नोट 30 प्रो को, जो कि आपको प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से फीचर लोडेड देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों ये चार स्मार्टफोन प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से, फीचर्स के बेसिस पर और अपनी ब्रांड के according better value for money है। आपकी जो भी प्रायोरिटी को फुलफिल करता हो डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छी हेल्पफुल लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे अगले एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.